साथियों मैंने उद्धाटन किया इसके लिए मैं अपने आपको धन्य मानता हूं क्योंकि कबीर साब बाबा साब आमबेटकर के गुरू थे बाबा साब आमबेटकर कबीर पन्ती थे और उन्होंने उस आधार पर समविधान के रजना किया और बाबा साब आमबेटकर का समविधान आज खत्रे में है तो कबीर से ताकत लेकर बाबा साब आमबेटकर के समविधान को बचाएंगे क्योंकि मोदी उस समिधान को नश्ट करना चाहता है इसलिए जितने बाबा साब आमेट करके मानने वाले लोग हैं वो यदि एक जूट हो जाएं और उनका एक नेता हो जाए तो निश्चित ही समिधान बच सकता है समिधान नेत्वत्य वहीन होने के कारण आप नहीं बचा पाएंगे एक समिधान पिक्चर निकला है जो राइपुर में दिखाया गया तो समिधान को कैसे बचाया जाए इस बात पर वह पिक्चर है और आज हमको संकल्प एना चाहिए कि कभीर के माध्यम से और दूसरे संत हैं भारत में संतों के कमी नहीं है उसके माध्यम से हम समिधान को बचाएंगे कभीर को उच्च पद्वेर लाएंगे इनी संकल्पों के साथ मैं अपने आप से अपिक्चा करता हूँ कि आप सब इसमें सहयोग दें और पूरा महराष्ट में एक बवाल पैदा हो और मैं यहां जो आप के पास आया हूँ वो महराष्ट में और तालिस लोग सबसीट है उन लोग सबसीट में खोच कर रहा हूँ कि किसको किसको खड़ा किया जाए और किसको आप जिताएंगे ताकि हम कभीर बुद्ध और सिक्धर्म के जो प्रमुक हैं उन सब को एक जुट करके और भारत में एक नही करांति लाएंगे और बाबा साब आम बेट करके समयदान को बचाएंगे उनको बचाना बहुत जरूरी है हम करके समयदान को भारत में एक जरूरी है यह उनको जरूरी है